दोस्तों माउंट आबू के व्लॉग में आप लोगों का स्वागत है। मैं जा रहा हूँ अभी guru shikhar, guru shikhar के रास्ते में हूँ और नीचे नज़ारे बहुत ही खूबसूरत हैं। तो वन डे पिकनिक करने के लिए हम लोग यहाँ पर आए हैं। एक दिन का हम पूरा प्लान कर रहे हैं। सोचा था बारिश मिलेगी लेकिन बारिश नहीं मिली, तो अहमदाबाद से माउंट आबू का व्लॉग हमने बना दिया है। तो आज हम बात करेंगे माउंट आबू के बारे में कि कहाँ कहाँ आप घूम सकते हैं और कितना दिन यहाँ रुकना चाहिए, सारी सलाह, कितना खर्चा होगा, वो सब कुछ मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। और अब यहाँ से हमारा प्लान है उदयपुर कल जाने का, वो भी आप लोगों को हम घुमाएंगे। तो चलिए दोस्तों, फटाफट की स्टाइल में आज का एपिसोड हम शुरू करते हैं। तो दोस्तों साढ़े दस बजे हम जो है माउंट आबू पहुँचे थे, जिसका व्लॉग आप लोगों ने पहले देख चुके होंगे कैसे हम अहमदाबाद से माउंट आबू पहुँचे। और उसके बाद दोस्तों सीधा हम आ गए nakki lake पे। होटल हमारा बुक नहीं था, होटल का हमने दूसरा वीडियो बनाया। तो इस रास्ते से होते हुए हम nakki lake सबसे पहले जा रहे हैं। तो दोस्तों nakki lake सबसे बड़ा टूरिस्ट अट्रैक्शन है और मैं कहूँगा, आपको रेकमेंड करूँगा कि या तो होटल आप nakki lake पे लीजिए या आप guru shikhar पे लीजिए, क्योंकि जितनी हाई एल्टीट्यूड पे आप जाएंगे उतना रुकने में आपको मज़ा आएगा। तो दोस्तों सबसे पहली चीज़ है कि आप यहाँ पर कितने दिन रुकना चाहिए। दोस्तों मेरे हिसाब से यहाँ पर दो दिन इनफ है। एक दिन आप रिलैक्स कीजिए और एक दिन आप सारे पॉइंट्स घूम सकते हैं। घूमने के लिए बहुत सारे पॉइंट्स हैं, जैसे कि हर आप कह सकते हैं कि हिल स्टेशन पे घूमने वाले पॉइंट होते हैं। जैसे यहाँ पर nakki lake को हम सेंटर पॉइंट मानते हैं, तो वहाँ से टोड रॉक आप जा सकते हैं लेफ्ट साइड, जहाँ पर हम नहीं गए क्योंकि एक बड़ा सा पत्थर है जो टोड की तरह दिखता है, जो मैं स्क्रीन पे आपको दिखा रहा हूँ, वैसा ही पत्थर के पास लोग फोटोग्राफी करवाते हैं। तो दूसरा हमारा टोड रॉक हो गया। तीसरा दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे टेम्पल है, जैसे कि dilwara temple है, रघुनाथ जी टेम्पल है, ऐसे ही एक दो दूसरे भी टेम्पल हैं, तो आप टेम्पल्स में भी जा सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों इसके बाद मैं अगर आपको बताऊं तो हम यहाँ पर अभी बोटिंग करने के लिए आए थे, लेकिन नेटवर्क ना होने की वजह से मैं ऑनलाइन पेमेंट नहीं कर पाया और जेब में पैसे थे नहीं, तो फिर हमने सोचा कि चलो बोटिंग फिर कभी कर ली जाएगी और कहीं और हम कर लेंगे, शायद हम उदयपुर जाएंगे तो वहाँ पर हम जो है बोटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों मार्केट बड़ा ही खूबसूरत है और ज़्यादातर मार्केट का जो प्राइस है वो आपको इतना महंगा नहीं है जैसे कई बार हिल स्टेशंस पे होता है, उतना महंगा नहीं है। प्लस दोस्तों यहाँ पर आपको प्योर वेज खाना मिल जाएगा, खास करके गुजराती व्यंजन आपको यहाँ पर बहुत सारे मिल जाएंगे। अब दोस्तों फोर्थ प्लेस हम में घूमने के लिए जो है अब हम आ चुके हैं यहाँ पर honeymoon point. तो हमने सोचा एक पॉइंट घूमा जाए, तो एक पॉइंट के लिए हम आ चुके हैं honeymoon point, जहाँ पर पार्किंग की अच्छी खासी व्यवस्था है और आप यहाँ पर आकर अपनी कार पार्क कर सकते हैं। तो हमने कार पार्क कर ली है और अब हम यहाँ से आगे चलेंगे।
वैसे दोस्तों अब हम जहां जा रहे हैं वहां कार की एंट्री नहीं है, तो कार पार्क कर दी और यहां से लगभग लोकल गाइड्स ने बताया कि लगभग हमें दो किलोमीटर चलना होगा और दोपहर का समय हो चुका है। हमने इसके बीच में एक होटल ढूंढा, होटल पे सामान रखा, फ्रेश हुए, कपड़े बदले और आ गए यहाँ पर। अब यहाँ पर भूख लगी तो हमने मंगवाया सैंडविच और हमने मंगवाया एक पिज़्ज़ा जो बच्चों के लिए था। तो लगभग हमारा यहाँ पर बिल हुआ थ्री हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीज़। तो चलना बहुत है, तो अगर आप चलना अवॉइड करना चाहते हैं तो दोस्तों यहाँ पर कोई भी कार की व्यवस्था नहीं है। लेकिन एक मुझे मिसमैनेजमेंट यहाँ पर लगा, कुछ बाहुबली जैसे लोग या कुछ असामाजिक तत्वों में कहूँगा, ऐसे कुछ लोग वहाँ पर आए थे जिनकी कार्स को अलाउ किया गया था और कार से अंदर भी जा रहे थे, कार से बाहर भी जा रहे थे। तो मैं कहूँगा रूल्स सबके लिए एक समान होना चाहिए। रास्ते में नज़ारे बहुत अच्छे हैं क्योंकि लेफ़्ट साइड आपको जंगल दिखेगा, लेफ़्ट साइड आपको nakki lake दिखेगा और बड़ा ही एंजॉय करेंगे। लेकिन बच्चों के साथ थोड़ा सा हम थक सा गए क्योंकि दो किलोमीटर अंदर जाना है और दो किलोमीटर हमें चलकर वापस भी बाहर आना है। ये आपके सामने nakki lake है। तो honeymoon point पे काफ़ी चलने का है, जहाँ से मैंने आप लोगों को रास्ता दिखाया। लेकिन मौसम बड़ा सुहाना है, अगर गर्मी में ये होता तो बहुत थकन लगती। तो चलने का भी मज़ा है, घुड़सवारी से भी जा सकते हैं और मैंने जो आपको गाड़ी दिखाई उससे भी जा सकते हैं। उससे बड़े लोगों का हंड्रेड रुपीज़ है। लेकिन आसपास जंगल की बड़ी अच्छी महक आ रही है और बड़ा अच्छा मौसम है। अब दोस्तों यहाँ पर पहाड़ की खूबसूरती तो ज़रूरत से ज़्यादा है ही, लेकिन आपको मैं जंगल दिखाना चाहूँगा कि एक्चुअल जंगल कुछ ऐसे हुआ करता है। शायद आप नहीं देख पाएंगे लेकिन मैं देख पा रहा हूँ नीचे एक खलखल बहता झरना भी है और चारों तरफ बस पेड़ ही पेड़ है। ये आबू पर्वत के जंगल है जहाँ पर बहुत सारे भालू पाए जाते हैं, नील गाय पाई जाती है, हिरन की कुछ प्रजातियाँ पाई जाती है और बहुत सारे लंगूर वगैरह पाए जाते हैं। तो ये भी इस किस्म के दोस्तों कुछ घने जंगल होते हैं। तो अब दोस्तों यहाँ पर आ चुके हैं हम honeymoon point पे। यहाँ पे दो मंदिर भी हैं, एक सिद्धि विनायक मंदिर मतलब गणेश जी का मंदिर है, उसके लिए सीढ़ियाँ चढ़ के आपको ऊपर जाना है, ऊपर मंदिर दिख रहा है। और एक सामने की तरफ से भी ऊपर एक और मंदिर है और लिखा हुआ है कि यहाँ पर कपड़े जो है आप अच्छे पहन कर आएँ, ठीक है। तो ये है हमारा honeymoon point. चलिए देखते हैं, और यहाँ से आप जिप लाइन का भी मज़ा ले सकते हैं, वहाँ जाएंगे और वापस यहाँ आएंगे, ठीक है। तो ये है आपका honeymoon point, देखिए शहर दिख रहा है वहाँ से। यहाँ पर जितने भी मंदिर है उसमें पूरे कपड़े पहन के आइए, फटी हुई जीन्स और शॉर्ट्स यहाँ पर नहीं चलेंगे, तो इस बात का खास ख्याल रखिए। अब दोस्तों इस पॉइंट के बाद हम सोच रहे हैं कि हम दो दिन रुकने आए थे माउंट आबू में, लेकिन इस honeymoon point के बाद हम कोई पॉइंट नहीं घूमेंगे। यहाँ से हम चले जाएंगे घूमने के लिए यहाँ का सबसे ऊंचा पर्वत जो है guru shikhar. तो चलिए दोस्तों अब यहाँ से हम guru shikhar की ओर आगे बढ़ने की तैयारी करते हैं और वापसी में भी आपको यहाँ पर मस्त मस्त सी पहाड़ियाँ देखने को मिलेंगी। तो हमने पहले लेक देखा, फिर honeymoon point, और आज का हमारा तीसरा ट्रैवल डेस्टिनेशन होगा guru shikhar. इतनी अच्छी फोटोग्राफी हो रही है, ठीक है। मैं खतरों का खिलाड़ी हूँ, बिल्कुल रोड पे सड़क पे आके दोस्तों वीडियो बना रहा हूँ। तो बहुत खूबसूरत नज़ारा है। सड़क बहुत guru shikhar वाली ख़राब है, माउंट आबू तक वाली सड़क काफ़ी अच्छी है, ठीक है। तो वो व्लॉग आपने नहीं देखा तो जाके देख सकते हैं। अभी guru shikhar यहाँ से चार पाँच किलोमीटर है। अब दोस्तों चलिए मैं बता देता हूँ आपको घूमने के मैंने प्लेस बताए, उसमें से कुछ प्लेसेस रास्ते में भी आएंगे। अचलगढ़ फोर्ट है, आ, रास्ते में था, लेकिन जैसे कि कह रहा हूँ कि एक ही दिन में कवर करना है तो सब कुछ कवर नहीं कर सकता, तो आप अचलगढ़ फोर्ट भी जाना चाहें तो जा सकते हैं। वैसे बहुत बड़ा फोर्ट नहीं बना हुआ, पुराना, बहुत पुराना फोर्ट है। दोस्तों हमेशा मैं एक चीज़ कहता हूँ कि आप घूमने जाते हो तो दो चीज़ों का मज़ा आता है, एक रास्ते का मज़ा है और दूसरा मंजिल पे पहुँचने के बाद जो रिलैक्स करना है, जो फूड एंजॉय करना है, उसका मज़ा है। पागलों की तरह घूमने में उतना मज़ा नहीं कि हर पॉइंट को हम कवर कर लें, तो इसीलिए हमने रिलैक्स होकर सिर्फ तीन पॉइंट ही आज के दिन में कवर किए। लेकिन मैं आपको पूरा खर्चा भी बताने वाला हूँ। तो दोस्तों खर्चा जो है, अगर मैं अहमदाबाद से गिनूँ अपनी कार लेकर तो हमें लगभग पच्चीस सौ रुपये का पेट्रोल लगेगा। और अगर मैं होटल, सस्ते में सस्ता होटल भी अगर मैं मान के चलता हूँ, अगर बारह सौ रुपये में मिल जाता है, बारह सौ पंद्रह सौ, तो मैं तीन हज़ार रुपये के दो होटल गिनता हूँ। अब दोस्तों हम आ चुके हैं guru shikhar, जो सबसे ऊंचा पर्वत है, और यहाँ पर आने के बाद एटमॉस्फेयर अपनी अलग ही रूप में है। और यहाँ पर नीचे एक पार्किंग है, लेकिन मैं सोच रहा हूँ ऊपर आगे की तरफ भी एरो किया गया है, तो वहाँ कच्चा रास्ता है, लेकिन कच्चे रास्ते में हम चल के आगे पार्किंग वगैरह करेंगे। अभी मैं आपको guru shikhar के नज़ारे दिखाता हूँ कि किस तरीके से यहाँ पर फोग वगैरह है और कितना एंजॉय है। तो दोस्तों ये हो गया हमारा होटल और पेट्रोल पाँच हज़ार रुपये, और खाना मैं प्रतिदिन का हज़ार रुपये गिन रहा हूँ, तो सात हज़ार रुपये में आपकी ट्रिप होगी। अगर आप दो दिन की ट्रिप अहमदाबाद से माउंट आबू की करते हैं, सेवन थाउजेंड रुपीज़ में हो जाएगी। प्लस शॉपिंग आपकी अलग, हमेशा कहीं भी घूमने में शॉपिंग तो नहीं जोड़ जोड़ी जाती, वो तो अलग ही हमेशा रहती है। प्लस छोटे मोटे खर्चे भी मैंने इसी में गिन लिए हैं, तो मैक्सिमम साढ़े सात हज़ार रुपये तक का आपका खर्चा होगा। और अगर अहमदाबाद से दूरी ज़्यादा है तो फिर आप अपनी माइलेज के हिसाब से आप जो है आ, गिन सकते हैं कि कितना हुआ। प्लस अगर आप गवर्नमेंट गाड़ी में आएंगे तो दोस्तों आपका खर्चा बहुत कम होगा, because government की बसेस का किराया बहुत कम है। और नीचे से, जैसे मैंने पिछले व्लॉग में बताया कि नीचे से ऊपर आने के चार्जेस भी कुछ सेवेंटी एटी रुपीज़ पर प्रति पर्सन है। तो पर पर्सन अगर मैं अहमदाबाद से गिनूँ, आना जाना जो है आपको फाइव हंड्रेड रुपीज़ पर इंसान होगा। तो आपके पास अगर चार या जन से ज़्यादा आप आ रहे हैं तो मैं सजेस्ट करूंगा कार लेकर आइए, और एक दो इंसान आ रहे हैं तो आपके पास अगर कार नहीं है तो आप जो है गवर्नमेंट बसेस से भी आ सकते हैं।
तो जिन लोगों को माउंट आबू में रुकना है उन लोगों के लिए मेरा सजेशन है कि अगर आप guru shikhar के पास किसी होटल में रुकते हैं तो आपको वेदर के ज़्यादा मज़े मिलेंगे, अगर बारिश का मौसम है या नहीं है, क्योंकि यहाँ पे ऊंचाई ज़्यादा है और ठंड ज़्यादा है। तो यहाँ फ्री पार्किंग का भी एक सेक्शन है, नीचे पेड पार्किंग भी है। हमने वहाँ पेड पार्किंग में नहीं किया, ऊपर फ्री पार्किंग में आया, फ्री पार्किंग की, क्योंकि और ऊपर तक है, यहाँ से आगे आपको जाने नहीं देंगे। और यहाँ से पूरी खाई है जो दिखेगी नहीं क्योंकि अभी बादल हमको क्रॉस करते हुए जा रहे हैं। तो देख सकते हैं अब बिल्कुल बादलों बादल हमको क्रॉस कर रहे हैं। अभी शाम के साढ़े छः हो रहे हैं, अभी दस पंद्रह मिनट में हम यहाँ से निकल जाएंगे। ठीक है, यहाँ ऊपर मंदिर भी है, ठीक है, ऊपर की तरफ ये मार्केट भी दोस्तों यहाँ लगा है। यहाँ की शॉपिंग में दोस्तों मैंने ऑब्जर्व किया कि यहाँ पर तलवार वगैरह मिल रही है, एयरगन बहुत सारी मिल रही है और राजस्थानी जूतियाँ वगैरह मिल रही हैं। समय हो रहा है लगभग पौने सात बज रहे हैं, बहुत धुंध बढ़ रही है, तो अब हम नीचे की तरफ चलेंगे। बहुत अच्छा मौसम है, guru shikhar में आप ज़्यादा टाइम रुके, मैं ऐसा आपको सजेस्ट करूँगा। और होटल भी इसके आसपास लेंगे तो आपको और मज़ा आएगा अगर आप नेचर को एंजॉय करना चाहते हैं। वरना पागलों की तरह जो घूमना पसंद करते हैं वो हैं कि ये पॉइंट देख ले, वो पॉइंट देख ले, क्योंकि पॉइंट तो हर जगह पर सेम ही होते हैं। सनसेट, सनराइज़ और honeymoon point और फलाना ढिमकाना पॉइंट बना ही देते हैं हर हाई हिल स्टेशन पे। पर यहाँ का एक चीज़ है कि आप नीचे से आए हैं तो आप इस वेदर को एंजॉय करें, फील करें एक, ठीक है। तो उस कैटेगरी में तो यहाँ पर आकर रुकिएगा, मज़े लीजिएगा, वरना मेरे ख्याल से एक दिन is enough है आबू में रुकने के लिए, माउंट आबू में खास करके रुकने के लिए। वो कैसे मैं आगे आपको बता। अब रास्ते में दोस्तों जैसे ही हम नीचे की तरफ वापसी कर रहे थे, क्योंकि अब शाम का वक्त हो चुका है, साढ़े सात बज रहे हैं और सूरज ढलने ही वाला है। वैसे भी अगर सनराइज़ या सनसेट पॉइंट पे मैं इस समय जाता तो दोस्तों धुंध की वजह से ना तो आपको सनराइज़ सही देखने को मिलेगा, ना आपको सनसेट कई बार सही से देखने को मिलता है अगर आप मानसून में आते हैं तो। तो दोस्तों हम वापसी की तरफ थे तो ये एक पॉइंट दिखा जहां पर लोग भीड़ इकट्ठा थी और म्यूजिक बजा रहे थे ब्लूटूथ वाले और सब मज़े कर रहे थे। तो हमने सोचा क्यों ना हम भी रुक कर थोड़ा मज़ा किया जाए और औसम जगह थी, मैं ज़रूर आपको रेकमेंड करूंगा कि आप यहाँ जाएँ। यहाँ पर एक पत्थर भी बड़ा सा बनाया गया है राउंड शेप में, जहाँ पर लोग फोटोग्राफी वगैरह करवा रहे थे, तो आप यहाँ पर ज़रूर आइएगा। तो दोस्तों मेरे हिसाब से अगर आप एक दिन रुकना चाहते हैं तो एक दिन रुक सकते हैं। एक दिन में आपके सारे पॉइंट्स तो कवर नहीं होंगे, लेकिन अगर आप सारे पॉइंट्स कवर करना चाहते हैं तो दो दिन रुकना होगा। और अगर आप रिलैक्स करना चाहते हैं, सिर्फ आकर या एक आध दो पॉइंट्स घूमना चाहते हैं तो वन डे is enough है। और रिलैक्स करना चाहते हैं और दूसरे दिन एक आध पॉइंट लेना चाहते हैं तो भी आप कर सकते हैं। हमने सोचा कि आज ही के दिन हम guru shikhar को कंप्लीट कर लें, क्योंकि हमने पाँच साढ़े पाँच बजे गाड़ी स्टार्ट की और हम लगभग दोस्तों वहाँ पहुँचे छः सवा छः बजे के पास और एक घंटा हम guru shikhar पे रुके और उसके बाद हमने वापसी कर ली। हमने सोचा आज ही guru shikhar को कंप्लीट किया जाए क्योंकि कल पे रखेंगे तो हम उदयपुर नहीं जा पाएंगे। रास्ते में वैक्स म्यूजियम भी देखने को मिला, तो घूमने के लिए आप वैक्स म्यूजियम में भी जा सकते हैं अगर इंटरेस्टेड है। नरेंद्र मोदी, अमित शाह और अमिताभ बच्चन जैसी बड़े वगैरह मूर्तियाँ भी यहाँ पर वैक्स की बनाई हुई हैं। अब दोस्तों बहुत भूख लगाई है तो खाना खाने के लिए कोई रेस्टोरेंट ढूंढना पड़ेगा हमें। तो और हम निकल रहे थे, नीचे की तरफ जा रहे थे, तो सोचा अब डिनर भी कर ही लेते हैं। तो अंबिका रेस्टोरेंट है, वहाँ पर खाना खाने के लिए रुके हैं और अच्छा रेस्टोरेंट है, फैमिली रेस्टोरेंट है। यहाँ पर नज़ारे भी काफ़ी अच्छे हैं, चलो दिखाता हूँ मैं। का रूम रेस्टोरेंट, ठीक है। और यहाँ नज़ारे देखिए, पीछे पूरा लॉन है। तो हमने सोचा अब डिनर दोस्तों कर ही लिया जाए, भूख बहुत तेज़ी से लगी है। डिनर में जो पंजाबी थाली मंगाई है, पंजाबी थाली में क्या है वो मैं बताता हूँ आपको। आ, पांच चपाती है, काफ़ी अच्छी है, ठीक है। दो सब्जी है, उसमें से एक पनीर की है, पनीर बटर मसाला, एक चना मसाला है, एक दाल चावल भी है और पापड़ और छाछ है। बहुत खूबसूरत थाली। अब टेस्ट कैसा है वो मैं खा के आपको बताता हूँ। और प्राइस जो है आप यहाँ पर देख सकते हैं, अलग अलग थाली का अलग अलग यहाँ पर रेट है, टू हंड्रेड एंड एट्टी रुपीज़ है। तो अब दोस्तों डे टू हो चुका है, व्लॉग अभी भी कंटिन्यू है। सारी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको बताई कि यहाँ पर क्या घूमने लायक है, कहाँ जाना है, कितने दिन आप रुक सकते हैं, वो सब कुछ मैंने बताया। तो हम जहाँ रुके थे, आज सुबह हो चुकी है और सुबह पूरे बादलों से ढका हुआ था, कुछ नज़र नहीं आ रहा था। इवन जो रूम से गाड़ी पड़ी हुई है, पार्क की हुई है, वो भी नज़र नहीं आ रहा था। तो बहुत अच्छा मौसम है। अब इस मौसम के साथ दोस्तों जैसे मैंने बताया, एक दिन हम मुझे लगा यहाँ इनफ है, क्योंकि एक ही दिन में मैंने जितना आपको दिखाया उसमें से मेजर अट्रैक्शन मैंने कवर कर लिए। और वेदर के लिए ही यहाँ पर आए थे, वेदर के मज़े ले लिए। तो अब सोच रहे हैं यहाँ से हम जाएंगे उदयपुर, क्योंकि उदयपुर यहाँ से एक सौ साठ किलोमीटर्स ही है। तो एक सौ साठ किलोमीटर होने की वजह से अब नज़दीक है तो चले जाते हैं यहाँ से। अभी सुबह के साढ़े सात बज रहे हैं, आठ नौ बजे तक निकलेंगे, बारह बजे तक हम पहुंच जाएंगे उदयपुर। तो अब आगे का ब्लॉग जो है उदयपुर होगा। वहां जाने से पहले यहाँ के नज़ारे देख लीजिए और इस ब्लॉग को हम यहीं पर समाप्त करेंगे।